नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका दोस्त लवजीत कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेके आपके अपने चैनल में, जिसका नाम है studycoach. तो दोस्तों आज हम यहाँ पे देखेंगे openmat XLIV यानी दिसंबर 2018 में जो एग्जाम हुआ था, जो कि लास्ट ऑफलाइन एग्जाम था, उस एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आए थे Reasoning पार्ट में, वो हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों Reasoning पार्ट के टोटल टोटल 70 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से पार्ट वन पार्ट टू दो वीडियो हम कर चुके हैं। ये पार्ट थ्री है जिसमें लास्ट के क्वेश्चन देखेंगे हम, जो कि क्वेश्चन नंबर 176 से लेकर 200 तक होंगे। आगे बढ़ते हैं हम इस वीडियो में नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि अगर ये वीडियो पसंद आती है तो आपको करना है लाइक, और अगर आपको ये इस तरह की वीडियो पसंद आती है या openmat, C TET, U G C NET और open P H D entrance test की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को SUBSCRIBE किए बिना आगे ना बढ़ें। और साथ ही साथ अगर आपको किसी भी तरह की पीडीएफ, पीपीटी या क्वेश्चन पेपर्स चाहिए हों तो व्हाट्सएप नंबर triple nine double zero seven six five seven two इस पर हमें व्हाट्सएप करके आप जो है ले सकते हैं। दोस्तों पिछली वीडियो में हमारा 161 क्वेश्चन जो है स्किप हो गया था, तो उसको अब हम स्किप नहीं होने देंगे। अब उसको यहाँ पे देख लेंगे कि किस तरह से 161 क्वेश्चन आया था और उसका सोल्यूशन किस तरह से होना है। तो यहाँ पे क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन में आपको लिखा हुआ मिलेगा कि if plus means minus. तो यहाँ पे जितनी इन्फॉर्मेशन हमें क्वेश्चन में दी हुई है हम यहाँ पे मेंशन करते हुए चलेंगे कि बोल रहा है कि अगर प्लस का मतलब होता है माइनस, तो यहाँ पे जो है क्या, यहाँ पे हमने लिख देंगे प्लस का मतलब माइनस। Then आगे बढ़ते हैं, माइनस मीन्स डिवाइड, तो माइनस की जगह पे डिवाइड हम यहाँ पे लिख देंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, डिवाइड मीन्स मल्टीप्लाई, तो डिवाइड की जगह पे क्या है, मल्टीप्लाई आना है, और मल्टीप्लाई मीन्स प्लस, मल्टीप्लाई की जगह पे क्या आना है, प्लस आना है। तो what is the value of 125 minus five multiply ten divide by thirteen plus twenty eight. तो यहाँ पे फिर इसके बाद एक इक्वेशन दे रखी है जिसको हमें सॉल्व करना है। तो यहाँ पे इक्वेशन हम लिख लेंगे और साथ ही साथ लिख लेंगे वो पूरा इन्फॉर्मेशन जो कि क्वेश्चन पेपर में बोला गया है कि चेंज करना है, ठीक है, यानी कि प्लस की जगह पे चेंज करके हमें माइनस रखना है। तो इस तरह की पूरी इन्फॉर्मेशन डेटा जो है पूरा हम यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद हम जो इक्वेशन दे रखी है उसमें हम वैल्यू पुट करेंगे, उसके बाद हम सिंबल पुट करेंगे, then आगे जो है इसको सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ पे माइनस की जगह पे क्या दिख रहा था, डिवाइड दिख रहा था, तो 125 डिवाइडेड बाय 5 आ जाएगा। उसके बाद मल्टीप्लाई लिखा है तो मल्टीप्लाई की जगह पे प्लस आना है तो प्लस का साइन लगा के 10 लिख देंगे। इस तरह से डिवाइड की जगह पे मल्टीप्लाई और प्लस की जगह पे माइनस हम पुट कर देंगे तो हमारी फाइनल इक्वेशन तैयार हो गई, जिसे सॉल्व करके हमें अपना आंसर मिल जाएगा। अब इसके बाद हम बात करेंगे बोर्ड मास की। बोर्ड मास हम बचपन में से पढ़ते आ रहे हैं, तो बोर्ड मास को बिल्कुल नहीं भूलना है आखिरी दम तक, क्योंकि यहाँ से जो है हर तरह की इक्वेशन सॉल्व हो सकती है। तो बी फॉर ब्रैकेट होता है जो कि हमें इस इक्वेशन में देखने को नहीं मिल रहा है। ओ फॉर ऑफ होता है जिसका यहाँ पर कोई मतलब अभी दे नहीं रखा।
देन आगे बढ़ते हैं डी फोर डिवाइड। तो डिवाइड हमें देखने को मिल रहा है पहले ही पार्ट में, तो हमने 125 डिवाइडेड बाय 5 को अंडरलाइन कर दिया क्योंकि इसी को सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे। आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करने पर आया 25, तो उसके बाद डी फॉर डिवाइड के बाद एम फॉर मल्टीप्लाई यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। तो एम फॉर मल्टीप्लाई यहाँ पे हम करेंगे और साथ ही साथ जो है अंडरलाइन भी कर दिया कि हम सबसे पहले मल्टीप्लाई कर रहे हैं इस पूरी इक्वेशन में। तो सॉल्व करके आएगा 130। अब उसके बाद ए फॉर एडिशन यानी कि 125 प्लस में 130 को हम ऐड करेंगे, देन लास्ट में जो बचेगा माइनस में ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे उसको करेंगे तो पूरा फाइनल आंसर आएगा हमारा 127, जो कि ऑप्शन नंबर टू में हमें देखने को मिलता है। और ऑप्शन नंबर टू में हम टिक लगा के बढ़ेंगे आगे, तो यहाँ पे मिलेगा हमें 176। तो what day of a week will first January 2020 be given that first January 2009 is Sunday. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 176 में बोला गया है कि बताओ कि फर्स्ट जनवरी 2020 को कौन सा दिन होगा, लेकिन ये बता रखा है कि फर्स्ट जनवरी 2009 में संडे था। तो यहाँ पे इस तरह से कैलकुलेट करेंगे कि इस इस चीज़ को जो है बिल्कुल भूलना नहीं है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे एग्जाम्स में देखने को ये क्वेश्चन मिल जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2009 में संडे था, देन उसके बाद क्या है फर्स्ट जनवरी 2015 में क्या होगा, वो भी संडे होगा, क्योंकि हमने एक क्वेश्चन में देखा था, जो पहले एक क्वेश्चन आया था पिछले क्वेश्चन पेपर में, उसमें हमने देखा था कि जब हमें 2009 में जो ईयर था, जो कैलेंडर था, वो पूरा कैलेंडर कब रिपीट होता है, तो 2009 का जो कैलेंडर होता है वो 2015 में रिपीट होता है। अब कैसे रिपीट होता है, तो प्रीवियस वीडियोस को देखें Reasoning की, वहाँ पे हमने बताया हुआ है। आगे बढ़ते हैं 2015 में, 2015 का जो फर्स्ट जनवरी था वो भी संडे होगा। देन उसके छः साल बाद यानी छठवां साल जो होगा 2021, उसमें भी होगा क्या, संडे फर्स्ट जनवरी को। तो अब फर्स्ट जनवरी 2020 का हमें पूछा गया है, यानी कि तो एक पीछे आ जाएंगे, तो यहाँ पे मिलेगा हमें सैटरडे, ठीक है, संडे से एक पीछे आ जाएंगे सैटरडे, क्योंकि एक साल पहले आए हैं और उसमें ऑड डे वन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सैटरडे आंसर मिल गया। अच्छा, इसका दूसरा मेथड देख लेते हैं। तो दूसरा मेथड यहाँ पे क्या है, दूसरा मेथड ये है कि टू थाउजेंड नाइन को जो है uh, इसमें जो है फर्स्ट लीप ईयर है, देन 2010 और 2011 में भी वन जो है ऑड डे है, है ना। और क्या है, टू थाउजेंड ट्वेल्व जो है लीप ईयर है जिसमें टू ऑड डे है। उसके बाद थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन में क्या है, वन ऑड डे है। उसके बाद सिक्सटीन जो है लीप ईयर है, इसलिए दो ऑड डे आएंगे। अब ये ऑड डे और लीप ईयर क्या है, उसके लिए आपको जो है पूरा टॉपिक देखना होगा। तो पूरा टॉपिक की वीडियो हम बहुत जल्दी लेके आएंगे, जिसमें होगा आपका कैलेंडर का पूरे सारे क्वेश्चन हर लेवल के। तो 117 और 2017 और 2018 और 2019 इनमें क्या होंगे, वन ऑड डे होगा। तो इन सारे ऑड डे को अगर हम काउंट करें तो थर्टीन ऑड डे हो गए। अगर इसमें से सेवन माइनस करें तो बचेगा सिक्स। तो छठवें दिन में हमें क्या मिलता है, तो संडे से छठे दिन में जाके क्या मिलेगा, तो यहाँ पे है हमारा संडे, संडे के बाद आएगा क्या, Monday, then Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, और उसके बाद आएगा हमारा फाइनल कौन, सैटरडे। तो सैटरडे हमारा हो जाएगा यहाँ पे आंसर। दो तरीके से हम इसको कर सकते हैं, दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए। तो आंसर होगा सैटरडे, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सेकंड में आपको देखने को मिल जाएगा।
उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 177, which among the following year is a leap year. अब इसमें से कौन सा ईयर लीप ईयर होता है? बहुत ज़्यादा ईजी है अगर आपको पता है तो। यहाँ पे जो है हमें लीप ईयर नहीं देखना, लीप ईयर और एक होता है सेंचुरी लीप ईयर, ये दो तरह के लीप ईयर होते हैं, एक होता है लीप ईयर और एक दूसरा होता है सेंचुरी लीप ईयर। क्या अंतर होता है इसमें? तो लीप ईयर के बारे में यहाँ देखते हैं। Leap year is always divisible by 4, but a century leap year is always divisible by 400। यहाँ पे लीप ईयर की बात करते हैं तो 4 से डिवाइड होता है, बट अगर हम सेंचुरी लीप ईयर की बात करें तो वो हमेशा किससे डिवाइड होगा? 400 से डिवाइड होगा। तो यहाँ पे 400 से डिवाइड होने वाले जितने भी ईयर हैं, जैसे कि 400, 800, 1200, देन उसके बाद चलता रहेगा तो 3200 आर सेंचुरी लीप ईयर, क्योंकि ये 400 के टेबल में आते हैं, या फिर ये कहो कि 400 से डिवाइड हो सकते हैं। अगर यहाँ पे हम सिर्फ ये देखेंगे कि 4 से डिवाइड हो जाए तो वो यहाँ पे गलत होगा, क्योंकि ये सेंचुरी लीप ईयर है। और यहाँ पे ऑप्शन में जितने भी दिए हुए हैं ये सारे सेंचुरी लीप ईयर हैं, जिसमें से 1700, 2300, 3800 ये जो है सेंचुरी लीप ईयर नहीं है। बट बात करें अगर 3200 तो ये एक सेंचुरी लीप ईयर है, क्योंकि ये 400 से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 जो है सही होगा। और आगे बढ़ेंगे 178 की तरफ। यहाँ पे हम देखेंगे 178 में क्या बोला गया है, what is the angle between the minutes hand and hour hands of a clock at 9 hours 45 minutes. यहाँ पे पूछा गया है कि मिनट हैंड और आवर हैंड, दो तरह की सुई होती है, एक मिनट वाली और एक आवर वाली, इन दोनों के बीच में कितने डिग्री का एंगल होगा अगर, अगर घड़ी में बज रहे होंगे नौ बज के पैंतालीस मिनट, यानी नौ बज के पैंतालीस मिनट अगर हो रहे होंगे तो बताओ उन दोनों हैंड्स में कितना एंगल बनेगा। तो यहाँ पे घड़ी बना लेते हैं एक तरीके से समझने के लिए। तो यहाँ पे जो है आपकी छोटी सुई जो होगी वो 10 के करीब करीब होगी, लेकिन 10 से पहले होगी। बट अगर बात करें बड़ी सुई की यानी मिनट वाले सुई की, तो वो होगी 9 पे, जब भी तो बजेंगे नौ बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल निकालने के एक तरीका होता है, क्या एक शॉर्टकट होता है, ये फॉर्मूला याद कर लीजिए। एंगल निकालने का फॉर्मूला होता है थर्टी एच माइनस इलेवन बटे टू एम। अब ये एच है आवर हैंड और एम है मिनट हैंड। तो यहाँ पे आवर हैंड कितने पे है, आवर हैंड जो है 9 है, ठीक है, 9 कंप्लीट बजे हुए हैं, अभी 10 बजे नहीं है, तो आवर में ले लेंगे 9 बज के और मिनट कितने हो रहे हैं 45। तो यहाँ पे जैसे कि क्वेश्चन में दे रखा है आवर है 9 और मिनट है 45, तो वैल्यू पुट करेंगे और निकलेगा हमारा क्या, thirty multiply nine equal to two seventy, minus करेंगे इलेवन बटे टू मल्टीप्लाई फोर फिफ्टी, तो इसको सॉल्व करके आ जाएगा कितना, टू सेवेंटी माइनस में टू फोर सेवन पॉइंट फाइव। जब इसको माइनस कर देंगे तो आएगा 22.5 डिग्री। तो ये जो आंसर आया वो डिग्री में आया है, और जिसका आंसर आपको देखने को मिल जाएगा ऑप्शन नंबर 2 में, ठीक है, ट्वेंटी टू एंड हाफ। तो यहाँ पे जो उम्मीद है कि समझ आया होगा, बस आपको एक फॉर्मूला याद यहाँ पे रखना है और एक क्वेश्चन आपका पक्का समझो, क्योंकि ये हर बार क्वेश्चन देखने को मिल ही रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
जो होगा आपका क्वेश्चन नंबर 179 यानी 179। तो यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है how many degree does the minute hand cover in the same time in which the seconds hand cover 180 degree. बोला गया है सेकंड हैंड अगर 180 डिग्री कवर कर रहा है तो मिनट हैंड जो होगा वो कितना डिग्री कवर करेगा, क्योंकि जब सेकंड हैंड आगे बढ़ेगा तो मिनट हैंड भी कुछ ना कुछ तरीके से जो है कुछ ना कुछ जो है आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं किस तरह से जो है हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। तो 179 की बात करते हैं। फैक्ट और शॉर्टकट, सच्चाई ये है या फिर शॉर्टकट कह लो या सच्चाई कह लो, तो सच्चाई ये है कि जो मिनट हैंड है जब वो एक मिनट बढ़ती है, यानी एक मिनट में मिनट हैंड जो है सिक्स डिग्री को कवर करती है। Are you getting this point? Minute hand एक मिनट जब बढ़ती है तो वो छः डिग्री का एंगल जो है कवर कर लेती है। So when second hand 180 degree, जब सेकंड हैंड जो है सेकंड वाली जो सुई है तो अगर वो 180 डिग्री को कवर करेगी then minute hand cover 0.5 minute, उस केस में जो है 0.5 मिनट कवर करेगी। ये चीज़ समझ आई या नहीं? जब सेकंड हैंड 180 डिग्री को कवर करेगी, 180 डिग्री का मतलब है आधा, यानी पूरी घड़ी का आधा, यानी अगर 12 से सुई को स्टार्ट करेंगे तो नीचे जब 6 पे जाएगी तो 180 डिग्री कंप्लीट हो जाएगी। Are you getting this point? तो अगर किसी तरह की प्रॉब्लम है तो कमेंट में जाके बताना है, बट उससे पहले जो है इसको ध्यान से एक बार सुन लीजिए क्या बोल रहा है ये। तो ये बोल रहा है कि अगर सेकंड वाली सुई 180 डिग्री कवर करती है, यानी कि अगर 12 से जो है नीचे 6 की तरफ आती है तो 180 कंप्लीट हो जाता है, यानी घड़ी का आधा करती है। तो यहाँ पे मिनट हैंड कितना कवर करेगी, तो मिनट हैंड जो है आधा मिनट कवर करेगी। ये बात समझ आई। उसके बाद हमें जो फैक्ट दे रखा है कि मिनट हैंड जब एक मिनट कवर करती है तो छः डिग्री को कवर करती है। अब यहाँ पे जब आधा मिनट को कवर कर रही है तो कितना करेगी, तो छः डिवाइड बाई दो कितना आएगा, थ्री डिग्री। तो we will learn about this in detail syllabus. जब डिटेल सिलेबस हम यहाँ पे करेंगे, बहुत जल्द करेंगे, बट हाँ इस एग्जाम के बाद ही शुरू करेंगे। तो वहाँ पे जो है हम क्या करेंगे, पूरा जो है डिटेल में समझेंगे और इस एक एक टॉपिक को जो है आगे समझते चलेंगे। और यहाँ पे जो है इसका आंसर आ जाएगा थ्री डिग्री। तो फोर्थ ऑप्शन को टिक लगा के आगे बढ़ना है। 180 क्वेश्चन को समझाने से पहले एक बार और दोबारा से याद दिला दूं कि ये जो जितने भी आपको मैं पीपीटी दिखा रहा हूँ ये सारी जो है अवेलेबल है ऑफलाइन में, यानी कि आप इसकी सॉफ्ट कॉपी जो है ले सकते हैं। उसके लिए आपको करना ये होगा कि व्हाट्सएप नंबर पे जो है आपको वहाँ पे ले सकते हैं इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम इसके 180 क्वेश्चन की तरफ। 180 क्वेश्चन में बोला है the time shown by the clock when seen in mirror is nine hours thirty minutes. जब हम एक घड़ी को मिरर में देखते हैं तो नौ बज के तीस मिनट हमें घड़ी में टाइम दिख रहा है, but what is the actual time shown on the clock, तो एक्चुअल टाइम कितना होगा। तो इसका तरीका ये है, मिरर इमेज कितना है 9:30, एक्चुअल इमेज कैसे निकलेगा, तो यहाँ पे जो 12 होता है ना, 12 यानी टोटल 12 बजे होते हैं घड़ी में, ठीक है। मैक्सिमम टाइम जो है 12 होता है, तो 12 में से हमें जो है जो मिरर इमेज होता है उसको माइनस कर देंगे तो हमें एक्चुअल टाइम मिल जाएगा। अब 12 कैसे एक माइनस करेंगे, तो 12 का मतलब है ग्यारह बज के साठ मिनट, यानी ग्यारह बजे के में अगर 60 मिनट और ऐड कर देंगे तो वो 12 ही होता है। यानी 12 को दूसरी तरीके से लिखने का तरीका ये होता है इलेवन रेशो सिक्सटी, यानी ग्यारह बज के साठ मिनट जब होंगे तो इसको मानेंगे 12 है।
ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको जो है लिख के भी दिखाता हूँ कि इसका मतलब होता है 12, पूरे 12 बज गए हैं। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, इस 1160 में से माइनस करेंगे 930, इसीलिए हमने 12 को जो है 1160 के फॉर्मेट में लिखा है ताकि हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर सकें। तो 60 में से 30 गया बचा 30, 11 में से 9 गया बचा 2, यानी 2, तो 2:30 जो है राइट आंसर है, यानी एक्चुअल टाइम जो हो रहा होगा वो बज रहा होगा कितना, दो बज के तीस मिनट। और यहाँ पे आंसर में आपको दिखेगा ऑप्शन नंबर 2 में। तो उम्मीद है इस तरह के क्वेश्चन आपको समझ आ रहे होंगे। तो इसी तरह के जो है क्वेश्चन वहाँ पे देखने को मिलते हैं, ज़्यादा टफ नहीं होते, बस बेसिक आपका क्लियर होना चाहिए, तभी जो है आप इसको कर सकते हैं। वैरायटी क्वेश्चन पे देखते हैं क्या बोलता है ये। A bus for Sagar leaves, एक बस है जो कि सागर के लिए leave, Sagar leaves every 45 minutes from a bus stand. एक बस स्टैंड पे जो है एक बस जो है वो कहाँ से हर 45 मिनट्स में जो है लीव करती है, यानी छूटती है, ठीक है। An inquiry clerk told a passenger that the bus had already left 10 minutes ago. अब सागर यहाँ पे जब बस पैसेंजर, बस, इंक्वायरी क्लर्क से पूछता है तो बोलता है उसने, इंक्वायरी क्लर्क ने पैसेंजर को बताया कि यहाँ से बस जो है 10 मिनट पहले ही निकली है, ठीक है, 10 मिनट पहले ही निकली है। और नेक्स्ट बस जो आएगी वो कितने बजे आएगी, 11:55 AM पे आएगी। अब बात यह है कि at what time did the enquiry clerk give this information to the passenger. तो पूछ रहा है कि इंक्वायरी क्लर्क ने किस टाइम पर यह इन्फॉर्मेशन पैसेंजर को दी होगी। तो यहाँ पे जो है देखने वाली बात यह है कि बस जो है लीव, बस लीव्स एट एवरी कितने समय में छूटती है, तो वो 45 मिनट में छूटती है। नेक्स्ट बस लेफ्ट कब बस, बस लेफ्ट हुई है, तो 10 मिनट पहले लेफ्ट हुई है, ऐसा उसने क्लर्क ने बताया था। नेक्स्ट बस जो है कब छूटेगी, तो वो 11:55 पे छूटेगी। अब 11:55 पे छूटेगी तो पहली वाली जो बस होगी वो कब छूटी होगी, तो 11:55 से अगर हम कितना 35 माइनस कर देंगे तो हमें जो है टाइम ऑफ इंक्वायरी मिल जाएगा। 35 क्यों करा, 45 मिनट पहले बस निकली होगी, 10 मिनट बाद वो इंक्वायरी कर रहा है, तो 45 मिनट पहले आ, निकली होगी बस, 10 मिनट बाद उसने इंक्वायरी करी तो 35 यहाँ से निकला, तो 35 जब हम यहाँ से माइनस कर देंगे तो हमें मिलेगा time of inquiry. Getting this point, थोड़ा सा लॉजिकल होके सोचना है, सच्चाई की तरह, मतलब एक एग्जांपल सेट कर लो माइंड में कि क्या हो रहा है यहाँ पे, तो बाकी आपको जो है आसानी से हो जाएगा। नहीं समझ आई तो आपको जो है रिपीट करके आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं 182 की तरफ। यहाँ पे जो है बहुत ही ईजी क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है। Roshni walks a distance of 600 metres towards east. अब एक रोशनी नाम की लड़की है, वो जो है एक ईस्ट की तरफ चलती है 600 मीटर। तो यहाँ पे देखो तरीका जो है ये है कि यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको डायरेक्शन पता होनी चाहिए कौन सी डायरेक्शन के बाद कौन सी डायरेक्शन आती है और किस तरह से हम डायरेक्शन को यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे जो है एक सीधा सा तरीका होता है यहाँ पे याद करने का। तो क्या है, पहले ईस्ट लिखो, then west, north, south, east west north south. तो इस तरह से हमें जो है याद करने का एक तरीका होता है, ये आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं। अब क्वेश्चन में जो बोला है उस तरीके से हम बढ़ते हैं। बोला है कि जो रोशनी है वो ईस्ट की तरफ बढ़ती है 600 मीटर, तो ईस्ट आपको ऊपर की तरफ है, अप साइड, ओके। तो अप साइड जो है क्या है, यहाँ से जो पॉइंट अगर स्टार्ट करेगी तो 600 मीटर ऊपर की तरफ जाएगी। देन उसके बाद बोला गया है क्या, Turn left and move 500 metre, उल्टी तरफ मुड़ती है, लेफ्ट की साइड मुड़ती है और 500 मीटर चल लेती है, तो 500 मीटर चल रही। उसके बाद बोला गया है देन टर्न, तो यहाँ पे मैंने आपको जो है एरो लगा के बता रखा है कि एरो में, में क्या है, then turn left and move 600 metre, ये यहाँ पे जो है मिस है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके बिना आपका क्वेश्चन जो है बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो सही क्वेश्चन किस तरह से होगा, तो वो मैंने यहाँ पे लिखा है then turn left and move 600 metre, ये यहाँ पे आना ज़रूरी है, इसके बिना ये क्वेश्चन जो है गलत है। तो यहाँ पे जो है एक बार मुड़ती है 600 मीटर चलती है, तो यहाँ पे पहले क्या करना था, पहले वो ईस्ट की तरफ 600 मीटर गई, लेफ्ट मुड़ के 500, देन अगेन लेफ्ट मुड़ी और 600 मीटर चली। देन उसके बाद आगे बोला है then turn left again and move 500 metre, दोबारा से लेफ्ट मुड़ती है और 500 मीटर दोबारा चल देती है। अब यहाँ पे बोला गया है कि at, at what distance is she from the starting point, starting point से आप कौन से डिस्टेंस पर खड़ी है। तो दोस्तों यहाँ से ही स्टार्ट हुई थी और यहीं पे आके वापस आ गई, तो डिस्टेंस कितना होगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर 3 है 0 मीटर। उम्मीद है समझ आया होगा। इसी तरह के क्वेश्चन आपको वहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। 183 क्वेश्चन को हम देखते हैं यहाँ पे। Vikas is facing towards west and turn 45 degree clockwise. अब वेस्ट की तरफ वो देख रहा है, पहले वेस्ट की तरफ उसका फेस है, ठीक है, यानी नीचे की तरफ उसका फेस है, और बोल रहा है कि 45 डिग्री क्लॉकवाइज मुड़ता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे करने का सही तरीका यही है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का एक टेबल बना लो छोटा सा। अब जितनी बार क्लॉकवाइज होगा क्लॉकवाइज के नीचे लिखेंगे, उसके बाद जितनी बार एंटी क्लॉकवाइज होगा वो एंटी क्लॉकवाइज के नीचे लिख देंगे। देन उसके बाद किस तरह से सॉल्व करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो 45 डिग्री पहले करेगा क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज में 45 डिग्री आ गया। अगेन 180 डिग्री क्लॉकवाइज, तो 180 डिग्री क्लॉकवाइज हो गया। एंड ही टर्न थ्रो कितना, 270 एंटी क्लॉकवाइज, तो 270 एंटी क्लॉकवाइज यहाँ हो गया। In which direction is he facing now, तो अब किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, तो यहाँ पे इसका टोटल होगा 270, इसका टोटल करेंगे तो 225, इसका डिफरेंस होगा कितना 45, 45 एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज वाला ज़्यादा है, तो एंटी क्लॉकवाइज हो गया फोर फोर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे जो है जब वेस्ट की तरफ दिख रहा है तो एंटी क्लॉकवाइज मुड़ेगा 45 डिग्री से, तो 45 डिग्री से जब मुड़ेगा तो किस पे आ जाएगा, वो साउथ वेस्ट पे आ जाएगा, और साउथ और वेस्ट के बीच में है तो साउथ वेस्ट आ जाएगा, और ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तो साउथ वेस्ट यहाँ पे जो है 183 का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4। आगे बढ़ते हैं 184 की तरफ। यहाँ पे एक डायरेक्शन दे रखी है आपको, ठीक है, डायरेक्शन आपको दे रखी है। क्वेश्चन नंबर 184 से 186 यानी तीन क्वेश्चन को आप यहाँ पे अंजाम देंगे। तो डायरेक्शन के हिसाब से हम यहाँ पे जो है क्या बना लिया, एक डायग्राम बना लिया, east west north south direction पता है। A B C D E F G H I R nine houses, 9 घर हैं यहाँ पे ए से लेकर आई तक। C is two, two kilometre east of B. सबसे पहले बी को यहाँ पे मेंशन कर लेंगे, ठीक है, बी को आप यहाँ पे जो है मेंशन कर लेंगे। एक सेकंड में यहाँ पे जो है आपको बताने का सही तरीका आपको बता दूँ। हम्म, वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ पे जो है क्या है, बी को पहले मेंशन कर लेंगे क्योंकि बी के बाद आपको जो है सारी डिटेल मिलेगी। तो बोला गया ईस्ट की तरफ दो किलोमीटर बाद सी है, तो यहाँ पे सी जो है ईस्ट की तरफ जाएगा दो किलोमीटर ऊपर। उसके बाद बोला है A is one kilometre north of B, B के नॉर्थ में, बी के नॉर्थ में वन किलोमीटर दूरी पर ए है, तो यहाँ पे ए मिल गया आपको, है ना। उसके बाद बोला गया है and H two kilometre south of A, A से साउथ में, ए से ए की रेस्पेक्ट में यहाँ पे हम देखेंगे साउथ में कितना, दो किलोमीटर, तो यहाँ पे कितना है, ए से जो है दो किलोमीटर, एक किलोमीटर पे जाएगा तो बी आ जाएगा, एक और किलोमीटर जाएगा तो क्या हो गया, एच आ गया। तो एक एक किलोमीटर का डिस्टेंस है यहाँ पे दोनों में लिख लिया है। इस तरह से जो है पूरे इसको अंजाम देने के बाद हमें ये डायग्राम मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन पूछेंगे बता देंगे हम। तो पूछा गया है distance between E and G, E और जी का क्या डिस्टेंस है, तो ई और जी का क्या डिस्टेंस है यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। E where is E, E and G, तो जी हमारा ये रहा और ई कहाँ है हमारा, where is E, E E E, hmm, E यहाँ पे हमारा बीच में यहाँ पे देखने को मिला था। तो यहाँ पे एक किलोमीटर यहाँ और एक किलोमीटर यहाँ, तो यहाँ पे दो किलोमीटर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको ये क्वेश्चन करने हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया distance between E and I, E और आई का क्या डिस्टेंस है, तो ई यहाँ पे आपको बीच में दिखेगा और आई आपको मिलेगा कहाँ, ये रहा आई। तो ई और आई यहाँ पे आपको उतना ही डिस्टेंस होगा जितना डिस्टेंस बी और एच में है। तो बी और एच में कितना डिस्टेंस है, वन किलोमीटर, तो यहाँ पे आंसर मिलेगा वन किलोमीटर, ऑप्शन नंबर वन। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, वन एटी सिक्स की तरफ। ए और एफ में जो है यहाँ पे पूछा गया है ए और एफ, तो ए है आपका ये रहा and F, where is F, F आपका ये रहा। तो ए एफ में उतना ही डिस्टेंस है जितना डिस्टेंस है एच और जी में, तो वो है कितना, वन किलोमीटर। तो वन किलोमीटर पे टिक लगाएंगे ऑप्शन नंबर वन। और आगे बढ़ेंगे वन एटी सेवन की तरफ। इंट्रोड्यूसिंग गीता, ब्लड रिलेशन के यहाँ पे आ गया। Introducing Geeta, Seema said she is the only daughter of my father's only daughter, मेरे पापा की इकलौती डॉटर की इकलौती डॉटर है वो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें इस तरीके के क्वेश्चन करने के लिए हमें क्या करना होता है, हम्म, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें जो है पीछे की तरफ चलना पड़ता है। पीछे की तरफ से मतलब यहाँ पे बोला गया है father's only daughter, my father's only daughter, इसका मतलब क्या हो गया, वो खुद, ठीक है, कौन हो गई, वो खुद हो गई। इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं, हाँ जी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है माय फादर्स ओनली डॉटर, इसका मतलब यह है वो अपने बारे में बात कर रही है, यहाँ पे हो गई सेल्फ। उसके बाद बोला है ओनली डॉटर, तो ओनली डॉटर खुद की ओनली डॉटर कौन हो गई, खुद की बेटी हो गई, ठीक है। तो अब रिलेटेड फ्रॉम बैक साइड, पीछे की तरफ से चलना था, ये मैंने बताया था। Seema is mother of Geeta, तो यहाँ पे कौन मिला, तो सीमा जो है गीता की मदर है। तो यहाँ पे ऑप्शन में पूछा गया है कौन है, किस तरह से रिलेट करती है सीमा गीता से, तो यहाँ पे ऑप्शन में ऐसा नहीं दे रखा, तो नन ऑफ दीज कर देंगे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 178, इसमें भी आपको क्या है डायरेक्शन दे रखी है वन एट, वन एटी एट से और वन नाइन्टी तक के लिए। तो यहाँ पे ए प्लस बी का मतलब है ए जो है फादर है बी के, इस तरह की यहाँ पे दे रखी है डिटेल। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है if P plus R plus Q, P P P P P plus R divide by Q, तो प्लस का मतलब तो होता है फादर ऑफ, है ना, तो पी प्लस आर का मतलब है आर का जो फादर है वो कौन है, पी है, P is the father of A, P is the father of R. उसके बाद बोला गया है आर डिवाइड बाई क्यू, तो आर डिवाइड बाई क्यू का मतलब क्या है यहाँ पे, R divide by Q, divided का मतलब है ए, अ, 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 एक सेकेंड, हम्म, ठीक है, तो डिवाइड का मतलब है डॉटर ऑफ, ठीक है, डॉटर ऑफ। तो यहाँ पे क्या बोला है, R is daughter of Q, तो आर जो है डॉटर ऑफ क्यू है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हाँ जी, तो आर जो है डॉटर है क्यू की, तो डॉटर को दिखा देंगे नीचे, और यहाँ पे जो है आपका पेरेंट्स वाली लाइन होती है और यहाँ पे डॉटर वाली लाइन होती है, तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको शो करेंगे और हमें यहाँ पे पूरा रिलेशन मिल जाएगा इस क्वेश्चन के हिसाब से। और फिर आपको पूछा गया कि बताओ इनमें से कौन सा ट्रू है, तो ट्रू यहाँ पे ये है कि पी जो है वो किस तरह से रिलेट करेगा क्यू से, तो P is the husband of Q, P और क्यू दोनों क्या है, पति पत्नी है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन मिलेगा आपको ऑप्शन नंबर वन में, P is the husband of Q. इस तरह से आपको जो है सॉल्व करके अपना दिमाग जो है खुला रखना है इस क्वेश्चन के लिए। और यहाँ पे आगे बोला गया है P multiply R minus Q which is the which of the following is true. तो यहाँ पे पी जो है मल्टीप्लाई, पी मल्टीप्लाई आर का मतलब है क्या, अ, ये दोनों क्या है, पति पत्नी है, और आर माइनस क्यू का मतलब क्या है, ये जो है भाई बहन है, ठीक है। तो पी और आर क्यू किस तरह से रिलेट करेंगे, तो P is the brother in law of Q, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है सॉल्व करना है, आप अपने आप से सॉल्व करेंगे तो भी ये आसानी से हो जाएगा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। आगे बढ़ते हैं वन नाइन्टी की तरफ। सेम क्वेश्चन आपको दे रखा है पी माइनस आर, तो पी माइनस आर का मतलब क्या है कि ये दोनों भाई बहन है, और आर मल्टीप्लाई क्यू का मतलब क्या है, तो ये दोनों क्या है, आर मल्टीप्लाई क्यू का मतलब क्या बताया था आप इन्होंने, आर मल्टीप्लाई क्यू का मतलब बताया था ये ब्रदर हैं क्यू के, ठीक है, मल्टीप्लाई मतलब ब्रदर, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, ब्रदर का लगा देंगे, तो यहाँ पे P is the sister in law of Q, यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आपको देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये आपको जो है क्या दे रखी है, वन नाइन्टी वन से वन नाइन्टी फाइव के लिए डायरेक्शन दे रखी है, सिक्स लेक्चर्स जो आपको हो रहे हैं, इसमें जो है थोड़ा सा आपको लॉजिक सही से लगाना पड़ेगा, सही तरीके से देखना पड़ेगा। मैं आपको एक बार बता देता हूँ, बाकी आपका जो है आप, अ, इसको जो है कर सकते हैं, मैं आपको देख के एक बार बता देता हूँ। तो सिक्स लेक्चर जो हो रहे हैं, जिन लेक्चर्स के नाम है A B C D E and F are to be delivered from Monday to Sunday, ये मंडे से संडे तक के लिए हो रहे हैं। वन लेक्चर एवरी डे, एक लेक्चर हर एक दिन में हो रहा है। अब यहाँ पे कुछ हमें बता रखी हैं डिटेल्स, उन डिटेल्स को जो है सबसे पहला तरीका ये है सॉल्व करने का कि उनको मेंशन कर लो किस तरह से। Lecture C can not be delivered on Friday, तो लेक्चर सी जो है फ्राइडे में डिलीवर नहीं होगा, तो लेक्चर सी के आगे फ्राइडे लिख के क्रॉस डाल दिया, ठीक है, यहाँ पे हमने क्रॉस डाल दिया। Lecture A is delivered immediately after D, यानी डी के बा-, तुरंत बाद ए होना चाहिए, तो यहाँ पे हमने ये मेंशन कर लिया। उसके बाद बोला there should be gap of two days between the lecture of B and F, B और एफ में दो दिन का गैप होना चाहिए, तो बी और एफ के बीच में दो डॉट मैंने डाल दिए। आगे बोला there is one holiday except Saturday, Saturday को छोड़ के कभी भी एक हॉलीडे है। Lecture F is delivered on the next day of holiday, अब हॉलीडे के तुरंत बाद एफ जो है लेक्चर होना है, ठीक है, हॉलीडे के तुरंत बाद एफ लेक्चर होना है।
ठीक है, हॉलीडे के बाद एफ होना है। तो आगे बढ़ते हैं। Lecture E is delivered on Wednesday, lecture E जो है वेडनेसडे को होना है, ठीक है, ये भी हमने इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पे लिख ली। लेक्चर ई जो है वेडनेसडे को होना है and is not immediately followed by lecture F, और लेक्चर एफ के तुरंत बाद नहीं होगा, ठीक है, यानी एफ के बाद ई नहीं होना चाहिए। ओके, तो आगे बढ़ते हैं अब इस तरह से आगे सॉल्व देखते हैं किस तरह से करना है इसको। तो यहाँ पे हमने सारी इन्फॉर्मेशन लिख ली है, तो इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे अब, ठीक है। हाँ जी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात बोला गया सी जो है फ्राइडे को नहीं होना, तो सी को फ्राइडे तो होना ही नहीं है बिल्कुल भी। डी और ए एक साथ आने हैं, तो हमें यहाँ पे क्लू मिलेगा किससे, ई जो है वेडनेसडे में होगा, तो ई वेडनेसडे में होगा तो वेडनेसडे में लिख दिया। अब बोला गया है कि सैटरडे को छोड़ के कोई भी एक हॉलीडे है, तो हॉलीडे हम यहाँ पे अभी नहीं लिख सकते। तो सबसे पहला काम हमने क्या करा, ई को मेंशन कर लिया। दूसरा काम कि हॉलीडे के तुरंत बाद एफ आना है, तो अगर यहाँ पे हम हॉलीडे थर्सडे को रखते हैं तो थर्सडे के तुरंत बाद फ्राइडे में क्या होगा, एफ आ जाएगा। ओके, और दूसरी बात हमें क्या करना है, आ, हाँ तो दूसरी बात हमें बी के और एफ के बीच में दो गैप होने चाहिए। तो दो गैप किस तरह से होंगे, एक वेडनेसडे और थर्सडे, ये दो गैप हो जाएंगे। तो ट्यूसडे को हमारा बी आ जाएगा थर्ड नंबर पे, ठीक है। नंबरिंग इसीलिए मैंने यहाँ पे डाली हुई है ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। उसके बाद आपको क्या बोला है कि डी और ए एक साथ होने चाहिए, तो डी और ए एक साथ कैसे हो सकते हैं, तो सैटरडे और संडे में ही एक साथ हो सकते हैं, दो स्पेस और कहीं खाली बिल्कुल नहीं है। अब यहाँ पे हमारा कौन कौन बचे हुए हैं, यहाँ पे बचा हुआ है हमारा सी, तो सी फ्राइडे को नहीं होना, तो सी फ्राइडे को नहीं होगा तो बचेगा कौन, मंडे, मंडे को हो जाएगा सी। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगी पूरी सीरीज। अब आप बोलेंगे कि थर्सडे को ही हॉलीडे क्यों लिया, अगर सैटरडे में नहीं होगा तो कहीं भी हो सकता है, बट कहीं भी होगा अगर तो ये सही सीरीज़ नहीं मेंशन होगी, यानी कि अगर आप वेडनेसडे को ले लेते हैं तो फिर थोड़ा सा गैप में दिक्कत आएगी, मतलब थोड़ा सा कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकती है उसके लिए। तो यही जो है एक बेस्ट तरीका है इसको सॉल्व करने का। अब यहाँ पे हमें जब ये सारे डिटेल्स हमें मिल गई है, सही से अरेंजमेंट हो गई है, तो अब आंसर देने में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में बोला गया है 191 क्वेश्चन है, बोला गया है on which day was lecture D delivered. Lecture D जो है वो कब डिलीवर हुआ था, तो आसानी से हम देखेंगे अपनी अरेंजमेंट में। तो डी हुआ तो सैटरडे को, सैटरडे में टिक लगाएंगे, बढ़ेंगे आगे 192 की तरफ। तो on which day was holiday, holiday कब था, तो थर्सडे में हॉलीडे था, ठीक है, ऑप्शन नंबर 1। 193 में how many lecture were delivered between F and D, F और डी के बीच में कितने डिलीवर हुए हैं, तो एफ और डी में कितने हुए हैं, ऑप्शन 1 नन, एफ और डी में बिल्कुल कोई बीच में कोई नहीं है, एक के बाद एक हुए हैं ये। Which of the following was last lecture, last lecture कौन सा था, तो लास्ट लेक्चर था कौन सा, ए। आगे बढ़ते हैं next question number 195, which of the following statement is not necessary to determine the order of lecture. इस ऑर्डर को डिटरमाइन करने के लिए कौन सा जो है इमीडिएट नहीं था, तो पहली जो थी इंफॉर्मेशन वो जो है यहाँ पे मेरे हिसाब से ये लगता है कि पहली जो, uh, पहली जो इन्फॉर्मेशन हमें दी गई थी, स्टेटमेंट दी गई थी, वो नेसेसरी नहीं थी, उसके बिना भी हो जाता। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अरेंजमेंट देखिए, सिटिंग अरेंजमेंट से ही ये क्वेश्चन है। सिटिंग अरेंजमेंट से दो क्वेश्चन आते हैं, दो क्वेश्चन के ही पाँच पाँच पार्ट होते हैं, यानी कि दस क्वेश्चन आपके पक्के हो जाते हैं अगर आप सिटिंग अरेंजमेंट को कर लेते हैं। तो इंपॉर्टेंस को भी समझना बहुत ज़रूरी है कि किस कितने क्वेश्चन किस टॉपिक में से आ रहे हैं और किस टॉपिक को ही आपको तैयार करना है ताकि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम सॉल्यूशन जल्दी से कर सकें। तो यहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट का नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। P Q R S T U V और डब्लू, ये जो है एक सर्कल में बैठे हैं सेंटर की तरफ फेस करके। V is second to the left of P, V जो है सेकंड नंबर पर है किससे, पी से। तो पी के सेकंड पर कौन है, वी है, लेफ्ट में, लेफ्ट की तरफ। तो यहाँ पे हम इसको अरेंजमेंट कर देंगे, वी के बाद सेकंड नंबर पर वी आ जाएगा, पी के बाद सेकंड नंबर पर वी आ जाएगा, then second to the right of W, और डब्लू के राइट में जो सेकंड नंबर पे है, यानी डब्लू के राइट में जो है सेकंड नंबर पे है, यहाँ पे आ जाएगा। T is the third to the right of Q, Q से जो है थर्ड नंबर पर कौन आ जाएगा, टी आ जाएगा। ये जो है बाद में लिखेंगे, which is and is not an immediate neighbour of V, V के इमीडिएट नेबर नहीं है टी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इस तरह से अरेंजमेंट पूरी हो जाएगी। S is third to the right of R, R से राइट की तरफ थर्ड नंबर पर कौन है, एस है। तो बिल्कुल सही अरेंजमेंट यहाँ पे हो चुकी है। Who is the second to the right of Q, Q से सेकंड नंबर पर राइट की पोजीशन में कौन है, तो क्यू से राइट पर सेकंड नंबर पर आर है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे कौन हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं one seventy, one ninety seven की ओर। एस के लेफ्ट में इमीडिएट में कौन बैठा हुआ है, इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, एस के। तो एस के इमीडिएट लेफ्ट में डब्ल्यू है, डब्ल्यू मतलब ऑप्शन नंबर फोर। आगे बढ़ते हैं वन नाइन्टी एट की तरफ। Who is the immediate right of R, R के इमीडिएट राइट में कौन है, तो आर के इमीडिएट राइट में आपको देखने को मिलेगा टी, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में मिलेगा। वन नाइन्टी नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। In which of the following groups is the first person sitting between the second and the third person. यहाँ पे बोला गया है कि बताओ बताओ इस इसमें से कौन सा ऐसा ग्रुप है जो कि फर्स्ट पर्सन जो है वो बैठा हुआ है सेकंड और थर्ड पर्सन के बीच में। फर्स्ट पर्सन जो है वो सेकंड और थर्ड के बीच में बैठा है, यानी आर पी और क्यू के बीच में है। क्या आर पी और क्यू के बीच में? नहीं, तो फर्स्ट ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। क्या टी डब्ल्यू और एस के बीच में? टी डब्ल्यू और एस के बीच में नहीं। क्या क्यू पी और आर के बीच में? क्यू जो है पी और आर के बीच में नहीं। तो यहाँ पे नन ऑफ these option में आ जाएगा, जो कि बिल्कुल सही आंसर होगा। अगर यहाँ पे किसी भी तरह ये सही आंसर बन रहा होता तो वो आपको जो है करेक्ट टिक लगाना था, बट यहाँ पे बन रहा है नन ऑफ these, तो option number four is the correct answer. और बढ़ेंगे 200 यानी लास्ट क्वेश्चन की तरफ। एक बार और याद दिला दूँ आपको, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करना है और इस तरह की क्वेश्चन, इस तरह की वीडियोस देखने के लिए आपको इसको सब्सक्राइब करना है। और अगर आपके कोई भी फ्रेंड आपके openmat की तैयारी कर रहे हैं या करने चाहते हैं या करने वाले हैं तो आप उनको जो है ये वीडियो जरूर शेयर करें। आगे लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who is the third to the left of V, इसका आंसर आप खुद ही देंगे, ठीक है। मैं आप चाहूँगा कि आप जो है अपने आप से इसका आंसर कमेंट में दें, तो मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, आपको जो है ऑप्शन दिख रहा है बट ऑप्शन नहीं देखेंगे, आप इसका सॉल्यूशन बताएंगे कमेंट में। तो कमेंट में फटाफट से इसका आंसर बताना है, आपके हिसाब से क्या होगा। मान लीजिए ये ऑप्शन गलत दे रखा है मैंने, ये ऑप्शन जो है गलत दे रखा है, तो आप अपने हिसाब से बताएंगे कि कौन सा आंसर इसका सही होगा। आगे बढ़ते हैं हाँ, पूरी वीडियो आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।